दोस्तों आपका स्वागत है मेरे इस चैनल में दोस्तों आज मैं आपको हनुमान जी का एक ऐसा मंतर बताने जा रहे हूं जिससे आपकी हर मुनोकामना पुरी होगी दोस्तों हिंदु दर्म के अनुसार मंगलवार के दिन हनुमान जी की पूजा की जाती है हनुमान जी जानी बल बुद्धी और कोशल के दाता शिरीराम जी के बरम वक्त और बगवान शिव के रुद्रवतार है हनुमान जी को सदा से ही साहस और वीता से जोड़कर देखा जा अगर आपको रात को ड्रावने सपने आते हैं शनी देव की पीड़ा के कारण समस्या हो या किसी के नजर लगने का डर हो तो बगवान हनुमान जी की सच्चे हिर्दे से पूजा करना आपके लिए बहुत लाब दायक हो सकता है आए आज जाने कि किस तरह आप हनुमान जी की गर पर ही पूजा कर पूरन लाब उठा सकते हैं हनुमान जी की पूजा प्रती दिन तो करनी ही चाहिए लेकिन मंगलवार और शनीवार को विशेश रूप से इनकी पूजा करनी चाहिए अगर संबव हो सके तो जाते को 21 मंगलवार का वर्थ पूरे ही निश्टा से रखना चाहिए अगर व्यक्ति दुखी है तो उसे हनुमान जी की पूजा ही करनी चाहिए बजरंग बली की पूजा दुखों के नाश के लिए अत्यंत प्रभावशाली मानी जाती है ऐसी मानता है कि जो व्यक्ति उनका ध्यान करता है उनके मंतरों का जाप करता है उन पर बजरंग बली की किर्पा हमेशा बनी रहती है साथ ही उसके जीवन से समस्थ जन्जट और प्रशानिया भी समाप्त हो जाती है कहा जाता है कि अगर हर मंगलवार और शनिवार को हनुमान जी के चमतकारी इस मंतर का जाप किया जाए तो व्यक्ति को काम्याबी हासल होती है दोस्तो मैं आपको हनुमान जी का ये मंतर बताने जा रही हूँ जो अत्यंत लाबकारी और चमतकारी है तो दोस्तो मंतर है ओम हम हनुमते नमा ओम हम हनुमते नमा इस मंतर का जाप आपको 108 बार करना है इस मंतर का जाप करने से व्यक्ति को हर कष्ट और रोक से मुक्ति मिलती है यह मंतर बेहदी लापकारी होता है तो दोस्तों आप हनुमान जी के समक्ष देशिक गी का दीपक जलाकर उनको ये मंतर बोलें तो अवश्य ही वे आपकी प्रातना सुनेंगे और आपको लाब होगा धन्यवाद जै हनुमान